इस पूरी दुनिया में साथ अजूबे हैं, जिन में से एक ताज महल भी है। आग्रा का ताज महल भारत की शान और प्रेम का प्रतीक चिन्हा माना जाता है। उत्तर प्रदेश का तीसरा बड़ा जिला आग्रा एतिहासिक द्रिश्टी से बहुत महत्वपूर्ण है। प्रत्र स्थान पर बहुत बड़े क्षेत्र में स्थित है, जिसके पीछे की तरफ नदी है। यहाँ प्रित्वी पर स्वर्ग की तरह दिखता है। यहाँ सफेद संग्मर्मर का प्रयोग करके बनाया गया है। ताज महल को दुन्या के साथ अजूबों में से एक माना जाता है। ताज महल बहुत खूपसूर्ती से बनाई गई एतिहासिक इमारत है। यहाँ आगराप उत्तर प्रदेश में यमुना नदी के किनारे स्थित है। यहाँ प्रित्वी पर प्रकृती की अद्भुच सुन्धरता में से एक है। यहाँ शाहँ जहाँ द्वारा अपनी पत्नी मुम्ताज महल की बनवाई गई बहुत ही सुन्धर कबर है। प्राचीन समय में शाह जहा एक राजा था और उसकी पत्नी मुम्ताज महल थी। शाह जहा अपनी पत्नी को बहुत प्यार करता था और वहां उसकी मृत्यू के बाद बहुत दुखी हो गया। तब उसने अपनी पत्नी की याद में कब्र का निर्मान कराने का निर्णे और उसने ताजमहल का निर्मान कराया जो आज दुनिया के साथ आश्चरियों में से एक है यह सफेद संगमर्मर से बनी हुई है जो इसे भव्य और चमकदार बनाता है इसे बहुत से कलाकारों और कारिग्रों ने कठिन परिश्रम द्वारा बनाया था इसे 20 करोड भारतिय मुद्रा के द्वारा तैयार कराने में 20 सालों का समय लगा यहां आकरशक तरीके से बनाया गया है और शाही सुंदर्ता के साथ सजा है गुंबत के नीचे अंधेरे कक्ष में राजा और रानी दोनों की कब्र है इसकी दीवारों पर काज के टुकडों का उप्यों करके कुरान की कुछ आयतों को लिखा गया है इसके चारों कोनों पर बहुत ही आकरशक चार मिनारे है आगरा ताज महल से इतना ही अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को मित्रों और परिवार से साजा करें